अब defence एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।
नमस्कार defence एस्पिरेंट्स, स्वागत है Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे। एक बार फिर मैं लेके आया हूं डिफरेंस वाली सीरीज। जी हाँ, Trishul Defence Academy के यूट्यूब चैनल पे ये बड़ी मशहूर हो रही है कंपैरिजन वाली सीरीज। अक्सर मुझसे पेरेंट्स पूछते हैं कि साहब defence और प्राइवेट में क्या डिफरेंस है, तो आज की वीडियो में मैं बात करूंगा defence sector versus private sector, कौन सा ज्यादा सही है। देखिए, ओवरऑल थर्ड पार्टी की नजर में मैंने ये डिफरेंसेस बनाए। ऐसा नहीं है कि मेरे को defence सेक्टर को बहुत अच्छा बताना इसलिए मैंने ये कंपैरिजंस आपके लिए किए हैं। एक थर्ड पार्टी की नजर में, एक तीसरे इंसान की आंखों में defence sector versus private sector का डिफरेंस की मैं बात कर रहा हूं। Defence सेक्टर, एक बार आप कमीशन अफसर बन गए, आपकी नौकरी बड़ी सिक्योर्ड है, आप सिक्योर्ड जॉब है, एक रिस्पेक्टेबल जॉब में है, आपके अंदर स्टेबिलिटी है, एक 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 प्रकार का स्ट्रक्चर जो है वो बड़ा वेल डिफाइंड होगा। वेल डिफाइंड मतलब पहले आप आर्मी में अगर जाना है तो लेफ्टिनेंट बनेंगे, ट्रेनिंग के बाद लेफ्टिनेंट के बाद कैप्टन, कैप्टन के बाद मेजर, एक डिफाइंड स्ट्रक्चर है। वहीं प्राइवेट में जॉब बड़ी सिक्योर्ड नहीं है। अगर आप काम नहीं करेंगे, अगर कंपनी लॉसेज में है तो वो बंद हो जाएगी, काम नहीं करेंगे निकाल दिए जाएंगे। रिस्पेक्ट नहीं है आपके आपके काम। जिस दिन आपने काम अच्छा किया उस दिन तो वाह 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 बहुत बढ़िया शानदार आदमी हो, जिस दिन काम अच्छा नहीं किया उस दिन गधे हो तुम। तो ओवरऑल रिस्पेक्ट वाला कंपोनेंट नहीं है, स्टेबल नहीं है। हाँ, एक तरीके से डिफाइंड स्ट्रक्चर इसलिए है क्योंकि जिस काम के लिए हायर करेंगे उसी काम के लिए आपको रखेंगे। प्रमोशंस की बात करें तो जो defence सेक्टर है वो टाइमली प्रमोशंस होंगे, स्पेसिफिक टाइम पीरियड में प्रमोशंस हैं। Private Sector में अगर आपका हुनर है, अगर आपका काम है और आप संस्था को आपका काम दिख रहा है तब तो जल्दी प्रमोशंस दे देंगे। अगर संस्था को आपका काम नहीं दिख रहा है तो आप वहीं के वहीं पड़े हो। इसलिए it entirely depends on your work. Private sector में, defence में there is a system, हर चीज का एक सिस्टम बना हुआ है। Salary की बात करें तो ग्रेड पे है defence में, सेवेंथ पे कमीशन है और सालाना सरकारी एम्प्लॉय हो, गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, सालाना Salary इंक्रीमेंट होना ही होना है। वहीं Private Sector में Salary का कोई हिसाब किताब नहीं, जितना अच्छा काम करोगे उतनी अच्छी Salary बढ़ेगी। अगर काम नहीं करोगे, अगर संस्था को मुनाफा नहीं दोगे तो भैया Salary नहीं बढ़ेगी। सो इट इज, इसीलिए मैंने लिखा है अनलिमिटेड है Salary, Salary जो है वो अनलिमिटेड है, ठीक। फैसिलिटीज, हाँ defence के मामले में फैसिलिटीज, सिक्योर्ड कैंपस में रह रहे हो यार, मेडिकल फैसिलिटी है, ईसीएचएस के कार्ड्स हैं, command hospital, base hospital, military hospital है, आर्मी का रिसर्च एंड रेफरल हॉस्पिटल वो है जहाँ पे मोदी जी अपने आप को दिखाते हैं, जहाँ पे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया अपने आप को दिखाती हैं, जहाँ पे defence मिनिस्टर अपने आप को दिखाते हैं। तो मेडिकल फैसिलिटी शानदार है, कैंपस है, स्पोर्ट्स है, बच्चों के लिए स्पोर्ट्स है, बीबियों के लिए सिक्योर्ड लाइफ है, आपकी वाइफ सिक्योर्ड रहेंगी, ओवरऑल स्कूल्स हैं, फुल्ली फर्निश्ड हाउसेज हैं, ये सारी सुविधाएं फौज तुम्हें दे रही है। प्राइवेट में भैया हर चीज के लिए पैसा खर्चो, कहते हैं ना पैसा खर्चो तमाशा देखो, वही है Private Sector में। जितना पैसा खर्चोगे, जितना दाल में घी डालोगे उतनी दाल स्वादिष्ट है। वैसे ही Private Sector है, जितना पैसा खर्चोगे उतना ही आपको पर्क्स एंड बेनिफिट्स मिलेंगे। Opportunities की अगर हम बात करते हैं तो भाई defence सेक्टर में you work for the nation, आप एक नेशन के लिए काम कर रहे हो, आप देश के लिए काम कर रहे हो, ठीक। इसके बाद when you are working for the nation, overall respect है भाई, मार्केट में सब कहते हैं अरे वाह रिस्पेक्ट है वो, ये वो रिस्पेक्ट वाला कंपोनेंट है। फौज आपको दूसरे देशों में भेजती है, peace keeping missions, military exercises, तो दूसरे देशों में फौज आपको भेजती है, ठीक। आप जैसे ही फौजी अफसर बन जाते हो, कॉन्स्टेंटली पढ़ाई से, टेक्नोलॉजी से टच में रहते हो, क्योंकि फौज चाहती है चुस्तीली फुर्तीली टेक्नोलॉजिकली अपग्रेडेड अफसर, जो फौज आपको पढ़ाती रहेगी। प्राइवेट में क्या है कि आप as as a company join कर लोगे, फिर आपको एमबीए करना है तो अपने खर्चे पे एमबीए करोगे। फौज एमबीए भी कराएगी तो फौज पूरा कॉस्टिंग बेयर करेगी, लेकिन प्राइवेट में क्या है कि आपको अपने खर्चे पे अपने आप को अपग्रेड करना होगा, ठीक है। दूसरी बात, फॉरेन कंट्रीज में जाने का मौका मिल सकता है, बिल्कुल मिल सकता है, प्रोवाइडेड आप कंपनी को कुछ बेनिफिट दो। प्रोवाइडेड, अब आईटी की कंपनीज में भैया सीधे वो अमेरिका भेजते हैं, वो ये अपना टीसीएस, इन्फोसिस सीधे यूएस भेजेगा, यूएस के प्रोजेक्ट्स पे भेजेगा। बट इट शुड बी कि वो कंपनी का लाभ होना चाहिए। कंपनी का लाभ है तब तो ठीक है, कंपनी का ना लाभ नहीं तो जहां बैठे हो वहीं बैठे रह जाओगे जिंदगी भर। defence में ऐसा नहीं है, defence में फौज बहुत ध्यान रखती है, बहुत ध्यान, आपको टेक्नोलॉजिकली अपग्रेड करेगी फौज, आपको एमबीए कराएगी, पीएचडीज कराएगी, स्टडी लीव्स देगी, दूसरे देशों में टेक्नोलॉजी सीखने का मौका मिलेगा। आज इंडियन एयरफोर्स के पायलट्स फ्रांस जा रहे हैं, रशिया जा रहे हैं, यूएस जा रहे हैं चीजों को सीखने के लिए। नेवी वाले अलग अलग कंट्रीज के साथ नेवल एक्सरसाइजेस कर रहे हैं, आर्मी वाले अलग कर रहे हैं। तो भाई overall it is sea of opportunities. Defence में Opportunity बहुत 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 ज्यादा है। आखिरकार आज सबसे बड़ा एम्प्लॉयर रेलवेज के बाद defence है। भाई अपने आप में चौदह पंद्रह लाख कर्मचारी हैं फौज में, कोई ना कोई तो बात होगी ना, कोई ना कोई रीजंस तो होंगे। और सबसे बड़ा रीजन फौज ज्वाइन करने का, कमीशन अफसर ज्वाइन करने का है, फौज ज्वाइन करने का है कि you get respect. अगर आप फौज में एक कमीशन अफसर होते हो ना, you get respect in the society. कुछ लोग यार रिस्पेक्ट के लिए जीते हैं, कुछ लोग बहुत ज्यादा पैसा, हाय पैसा, हाय पैसा, हाय पैसा। अगर हाय पैसा, हाय पैसा, हाय पैसा करना है तो भैया private job है, परंतु किंतु किंतु परंतु आपके अंदर हुनर होना चाहिए, तब आप हाय पैसा हाय पैसा करिए। पर अगर आपको रिस्पेक्टेबल जॉब चाहिए, you want to serve the nation, you want to serve the nation with glory. मतलब एक कॉलोनी में चार मकान है, उसमें से किसी कर्नल साहब का मकान होगा ना, तो सबको पता होगा वो कर्नल साहब का मकान है यार। क्यों? क्योंकि वो रिस्पेक्ट है यार, वो रिस्पेक्ट आप अर्न करते हो। लेट विंग कमांडर अनूप मेहरोत्रा जी का एक विजन था 2003 में कि यार ज्यादा से ज्यादा बच्चों को फौज में अफसर बनाना है, इसलिए उन्होंने Trishul Defence Academy इलाहाबाद में स्टार्ट की थी। आज Trishul Defence Academy ने 630 से ज्यादा अधिकारी नेशनल Defence एकेडमी को दे दिए हैं। 630 से ज्यादा अधिकारी फौज के लिए हम बना चुके हैं, जिसको फौज ने ट्रेन किया, जो फौज में सर्विंग है। एस्पिरेंट्स, अगर आपका सपना भी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करने का है तो आप Trishul Defence Academy आ सकते हैं। हमारी सबसे पुरानी ब्रांच प्रयागराज ब्रांच है सिविल लाइंस में। इसके अलावा हमारे दिल्ली, रांची में भी ब्रांचेस हैं। दिल्ली के लक्ष्मी नगर में, रांची में शाखा है। और अपने आप में ये सारे ब्रांचेस का सिर्फ एक मिशन है, to make world class commissioned officer for Indian armed forces. जी हाँ, हमारा मिशन है कि हम अच्छे फौज को अफसर दें जिसको फौज ट्रेन करे और देश के काम ला सकें ऐसे लोगों को। तो अगर आपका सपना भी इंडियन आर्म्ड फोर्सेस ज्वाइन करने का है, अगर आपका सपना भी एक कमीशनड अफसर बनने का है, तो Trishul Defence Academy ज्वाइन करें और इस सपने को पूरा करें। इसी के साथ इजाजत दीजिए, thank you, जय हिंद। याद रखिएगा, when you are in defence you are serving the nation with glory, with respect.
आप पूरी दुनिया की नज़र में एक रिस्पेक्टेबल कैंडिडेट होंगे, एक रिस्पेक्ट रिस्पेक्टेबल सिटीज़न होंगे। और फौज आपको यार इतनी Salary दे देती है कि आपको कहीं कभी कभी ज़रूरत नहीं पड़ती। कभी कभी तो फौजी अफसर का तो पैसा ही नहीं खर्चा होता यार। कैंपस में रह रहे हैं, क्वालिटी एजुकेशन मिल रही है, स्पोर्ट्स मिल रही है, मेडिकल फ्री है, हर चीज़ का फौज ध्यान रख। अगर वीडियो पसंद आ गई हो तो लाइक कर दें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। Thank you.
अब defence एग्जाम क्रैक करना हुआ और भी आसान। Trishul Defence Academy लेकर आए हैं बिल्कुल ही एडवांस लर्निंग ऐप। तो आज ही ज्वाइन करें और स्टार्ट करें अपनी ऑनलाइन क्लासेस।